नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं पुराने नोट और सिक्कों के बारे में। दोस्तों इतने वीडियो बनाने के बावजूद भी काफ़ी लोगों के कमेंट्स आते हैं कि यार सर मेरे पास ये नोट है, मैं इसको सेल करना चाहता हूँ, मेरे को इसका कितना पेमेंट मिल सकता है। तो हर वीडियो में हमने बताया कि यार इतने लाखों इनके सिक्कों और नोटों के कोई नहीं देने वाला है। आप किसी को चार्ज नहीं देवें, आप किसी को आरबीआई के नाम से पैसे नहीं देवें, आप अपनी पर्सनल डिटेल किसी को शेयर नहीं करें। इसके बावजूद भी लोग समझ नहीं रहे हैं, लोगों को इतना लालच हो रहा है कि यार इसको नोट को सेल कर देते हैं, इसको सेल कर देते हैं, और ये फ्रॉड लोगों के चक्कर में फंस जाते हैं। तो आज का वीडियो आप पूरा देख लीजिएगा, पूरी जानकारी मैं आपको दूंगा कि कहाँ पे आप बिना शुल्क दे सकते हैं और अगर आपके साथ इतना फ्रॉड हो रहा है तो उसका कारण क्या है। दोस्तों यूट्यूब के ऊपर शायद सबसे ज़्यादा अवेयरनेस के वीडियो जो मिलेंगे आपको कॉइन्स के मिल जाएंगे, लेकिन उस वीडियो को देखने के बावजूद काफ़ी लोग इतना विश्वास कर लेते हैं इन स्कैमर्स पे, उनको डिटेल सेंड कर देते हैं, उनको रजिस्ट्रेशन चार्ज के नाम से पैसे सेंड कर देते हैं, उनको सारी डिटेल सेंड कर देते हैं। ये गलत है। अगर हम किसी को चार्ज दे रहे हैं, किसी को अपनी पर्सनल डिटेल्स दे रहे हैं, तो सोच लीजिएगा हम खुद उसके चंगुल में फंसते जा रहे हैं, उसकी मतलब एक फ्रॉड का शिकार बनते जा रहे हैं। अगर हमने छह सौ रुपये किसी को रजिस्ट्रेशन चार्ज दिया है, अपना आधार कार्ड सेंड किया है, तो आप हंड्रेड परसेंट मान के चलिएगा कि हम फ्रॉड का शिकार होने वाले हैं और हो ही चुके हैं। छह सौ रुपये दिए हैं तो आपके साथ फ्रॉड तो हो ही गया है। वो कोई कौन थोड़ी खरीद लेगा आपका, वो कोई नोट थोड़ी खरीद लेगा आपका, नहीं खरीदेगा वो। अब बात आती है, आपको कुछ मैं डॉक्यूमेंट्स दिखाता हूँ, एक आधार कार्ड दिखाता हूँ, एक पैन कार्ड दिखाता हूँ, ये देख लीजिएगा आप। ये डॉक्यूमेंट्स देखिए, इसके ऊपर जो फोटो है वो मेरी दिख जाएगी आपको, और जो नाम है वो किसी का दिख जाएगा, एड्रेस दिख जाएगा, लेकिन या ये सच्चाई है, ये बिल्कुल सच्चाई नहीं है साथियों। आप लोगों जब किसी को भी अपनी डिटेल्स सेंड करते हो, आपका आधार कार्ड सेंड करते हो, आपका पैन कार्ड सेंड करते हो, अपनी डिटेल्स सेंड करते हो, तो उसी आधार कार्ड पैन कार्ड के ऊपर फोटो किसी की लगा दी जाएगी, मेरी लगा दी जाएगी, बड़े पुलिस अधिकारी की लगा दी जाएगी या किसी अन्य व्यक्ति की लगा दी जाएगी। इसीलिए मैं बार-बार कहता हूं किसी को भी अपनी पर्सनल डिटेल्स नहीं सेंड करें साथियों। अगर हम पर्सनल डिटेल्स सेंड कर रहे हैं तो आप मान के चलिएगा किसी के साथ आपके नाम से फ्रॉड कर सकते हैं। अब मैं आपको पूरी जानकारी इन डॉक्यूमेंट्स की देता हूं। ये डॉक्यूमेंट्स फेक है, इन डॉक्यूमेंट्स पे विश्वास आप नहीं करें। ये आधार कार्ड फेक है, ये पैन कार्ड फेक है, ये सारी डिटेल्स फेक है। अगर आपके साथ ये डॉक्यूमेंट्स आपको कोई बंदा भेजता है और आपको कहता है कि मैं ये बंदा हूं, आप यहाँ पे coin sell कर दीजिए, तो वो बिल्कुल फेक है, उस पर विश्वास नहीं करें।
आपको मैंने क्लियर बताया है दोस्तों, ना तो मेरे नंबर कहीं पे हैं और ना मैंने किसी वीडियो में ये कहा है कि आप सेल कर सकते हैं कॉइन्स। मैं आपको यही कहता हूं, आप अपनी डिटेल्स नहीं देवें किसी को भी, आप रजिस्ट्रेशन चार्ज नहीं देवें किसी को भी, आप गवर्नमेंट परमिशन चार्ज नहीं देवे, आरबीआई लेटर के नाम से चार्ज नहीं देवें किसी को, एक रुपया भी नहीं देवें। अब जो हमारी फोटो लगा लेता है, इंस्टाग्राम पे लगा लेता है, आईडी बना लेता है इंस्टाग्राम से या फेसबुक पेज पे लगा लेता है, किसी रील्स पे लगा लेता है, तो फोटो लगा लेता है, तो इसका मतलब ये कतई नहीं हुआ है कि मैं ये कह रहा हूँ कि आप यहाँ पे सेल कीजिएगा। मैं आपको हर वीडियोज़ में मैंने कहा है कि दोस्तों किसी को पैसा एक रुपया नहीं देना है, ना ही किसी को अपनी डिटेल सेंड करनी है। जो कॉइन्स के नाम से आपको नंबर जहां कहीं पर भी मिल रहे हैं कि यहाँ ये बंदा कॉइन्स खरीदेगा, उसका मैं खुले तौर पे खंडन करता हूं। कोई भी बंदा ऐसा नहीं है जो आपका ऑनलाइन कॉइन्स खरीद लेगा, कोई भी बंदा नहीं है। अगर कोई है तो बता देना मेरे को कि ये बंदा है जो आपको बिना चार्ज पैसे ये, ये कॉइन्स खरीद लेगा। और जो चार्ज मांग रहा है, एक रुपया आपसे मांग रहा है, सौ रुपये मांग रहा है, हजार, ग्यारह सौ, बारह सौ रुपये चार्ज मांग रहा है, चौदह सौ पचास मांग रहा है, तो आप क्यों दिमाग लगा रहे हैं? आपको तो शुरू में ही पता चल रहा है ना कि ये बंदा फेक है, उसको तुरंत ब्लॉक कीजिए। मैंने एक ऐप बताया था, उसकी पूरी जानकारी आपको दी थी, चक्षु ऐप, उस नंबर को उस पर डालिए। मैं तो कह रहा हूं अगर मेरी फोटो भी आपको कहीं दिख जाए, किसी नंबर पे दिख जाए, तो उसी नंबर को ब्लॉक मार दीजिए और उस चक्षु ऐप पे उसकी शिकायत कर दीजिए, ताकि उसके खिलाफ कार्रवाई हो, कौन वो बंदा है जो ऐसा कर रहा है। और मैंने हर वीडियो में आपको बताया है, कॉइन्स के नाम से आपसे कोई दस रुपये भी मांग रहा है तो वो फेक है, वो आपका कॉइन्स कतई नहीं खरीदने वाला है, कतई हंड्रेड परसेंट नहीं खरीदेगा। आपको बार बार पैसों के लिए कहेगा, आपको अलग अलग तरीके से चार्ज मांगेगा, आपकी डिटेल्स लेगा, उस डिटेल्स के साथ कोई भी एडिटिंग करेगा और अन्य प्रकार किसी व्यक्ति के साथ उसके नाम से फ्रॉड करने की वो कोशिश करेगा। यार जो ब्लैकमेलिंग का जो सिस्टम चल रहा है, जो ब्लैकमेल वीडियो बनाते हैं और वो डिटेल्स भेजते हैं, आईपीएस ऑफिसर की भेजते हैं, किसी बड़े पुलिस एसीपी डीसीपी की भेजते हैं, उसकी आईडी क्या वो ओरिजिनल उसकी आईडी होती है क्या, या वो ओरिजिनल बंदा आपको कॉल करेगा क्या? कतई नहीं करेगा वो ओरिजिनल बंदा आपको कॉल। हर चीज़ की एक प्रोसेसिंग होती है, आप तक पहुंचने की प्रोसेसिंग होती है, उसके द्वारा ही ये प्रोसेसिंग पूरी होती है। ये नहीं होता है कि आपको डायरेक्ट कोई कॉल करके पुलिस अधिकारी कहेगा कि आप इस तरीके से करिए, सेटलमेंट करिए। आप सावधान होइए दोस्तों। इतने वीडियो बनाने के बावजूद जब आप किसी को चार्ज देते हो, मेरे पास मैसेज आता है कि सर मेरे साथ फ्रॉड हो चुका है कॉइन्स को लेकर, तो बड़ा दुख होता है।
क्योंकि हम मेहनत करके इतने पैसे कमाते हैं, अपने बच्चों को भविष्य सुधारने के लिए पैसे कमाते हैं, उनको अच्छी पढ़ाई देने के लिए करते हैं, और हम इनके चक्कर में पड़ के जो अपनी जमा पूंजी है उसको निकाल देते हैं। तो भाई मैं क्लियर आपको साफ-साफ शब्दों में कह दे दूँ कि आप कभी भी किसी को कोइंस के नाम पे एक रुपया चार्ज नहीं देवें, दस रुपये भी नहीं देवें, एक रुपया भी नहीं देवें। अपनी डिटेल्स किसी को भी शेयर नहीं करें, किसी को भी। अगर आप किसी से संपर्क करते हैं, मैं तो कह रहा हूं जहां कहीं भी आपको कोइंस के बायर के नंबर मिलता है उसको तुरंत चक्षु ऐप पे चढ़ा दीजिए, ये अपने आप बंद हो जाएंगे कुछ दिन बाद में। उस पर रिपोर्ट कर दीजिए चक्षु ऐप के द्वारा। वो क्या जानेगा कि यार हम किसके पल्ले पड़े। या फिर कहीं भी आपको ऐसा दिखता है जिस पे हमारी फोटो लगी होती है या किसी अन्य व्यक्ति की फोटो लगी होती है और ये कहता है कि मैं आपको सही बायर तक पहुंचाऊंगा, तो उस नंबर को उठाइए, उस पर कॉल कीजिए और उसकी ऐसी धज्जियां उड़ाइए, उसको ऐसा सबक सिखाइए, उस पर सौ कॉल कर दीजिएगा आप, उसको ऐसी हालत कर दीजिए कि उसको ब्लॉक करना पड़े नंबर। जब हम सब मिलकर ये करेंगे तो ही इनके खिलाफ हम एक जंग जीतेंगे, लोगों के साथ फ्रॉड होने से बचाएंगे। इतने वीडियो बनाने के बावजूद भी आज भी कॉइन्स को लेकर जो फ्रॉड हो रहा है ये कहीं ना कहीं हमारी कमजोरी है। हम लोगों पे विश्वास कर लेते हैं, हमारा जो लालच है वो हमको फ्रॉड की ओर बढ़ा रहा है। तो क्लियर शब्दों में बताऊं कि दोस्तों कॉइन्स के नाम पे एक रुपया नहीं देना है। हर लोगों को बताना है कि कॉइन्स के नाम से किसी को पैसा नहीं देवें, ये सिर्फ फ्रॉड करते हैं, ना कि कॉइन्स के आपको लाखों देने वाले हैं। भाई एक बड़ा यूट्यूब चैनल है, वहां से इनकी क्या है Scam की उत्पत्ति हो रही है, क्योंकि वो बंदा एक दो कॉइन्स ऐसे मिल जाते होंगे बीच में, मेरे को इतनी जानकारी नहीं है, लेकिन एक दो कॉइन्स ऐसे मिल जाते होंगे जिनके पचास हजार, साठ हजार, लाख रुपए मिल जाते होंगे। मैं नहीं कह रहा, मेरी जानकारी में नहीं है, लेकिन फिर भी शायद वो जो वीडियो डालते हैं उसके हिसाब से मिल जाते होंगे, लोग सेल कर देते होंगे। तो वहां से लोग क्या सोचते हैं कि यार इसके इतने मिले तो मेरे वाले के भी तो मिल सकते हैं, जबकि एक दो ही रेयर कंडीशंस के सिक्के होते होंगे जिनके मिले होंगे, हर बंदे को कतई नहीं मिलेंगे। हमारे साथ सिर्फ फ्रॉड हो सकता है, ना कि हमको लाखों मिलने वाले हैं। तो उम्मीद करूंगा आपको ये जानकारी समझ में आई होगी। अब मैं आपको बता दूं, अगर आपको इसकी जानकारी चाहिए, वास्तव में आपको सेल करना है, बहुत ज़्यादा आपको लालसा है कि मेरे को तो जानकारी चाहिएगी, तो आप आपके आसपास जहां कहीं भी exhibition लगता हो कॉइन्स का, वहां पे जाइए, वहां पे कोई चार्ज नहीं लगेगा आपका। आपको एग्जीबिशंस में पूरी जानकारी मिल जाएगी। वहां पे आपको पता चलेगा कि जो हम ऑनलाइन देख रहे हैं वो बिल्कुल फेक है, जो हम वीडियोस में देख रहे हैं वो बिल्कुल फेक है। वहां पे आपको सच्चाई का पता चलेगा, क्योंकि वीडियो वाली सच्चाई तो आपको पसंद नहीं आ रही होगी, क्योंकि जिस तरीके से अभी भी लोग पैसे दे रहे हैं उससे तो हमें ऐसा ही लग रहा है कि हम फालतू वीडियोस बना रहे हैं।
तो आज से आप दोस्तों सहायता कीजिएगा हर उस व्यक्ति की जिसके दिमाग में यह है कि मैं लाखों में इस नोट को सेल कर सकता हूँ, कर देना चाहता हूँ। उसको बताइए, इस वीडियो को शेयर कीजिए, उसको बताइए कि इनसे सिर्फ फ्रॉड होता है, आप मत दीजिए किसी को पैसे। ठीक है दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। जय हिंद, जय भारत।